भारतिय टीम के कोचिंग स्टाफ में एक खास ब्यक्ति को सामिल किया गया है बता दें कि 15 सितंबर से शुरू होने जा रहा एसिया कप में काफी रोमान चाने वाला है तो ही आपको अभी बता दें कि टीम इंडिया में सक्स को भारतिय टीम के साथ एक बेहद एक खास मकसद से जोड़ा गया है एसिया कप में 19 सितंबर को भारत का मुकाबला पाकिस्तान से होना है और इस अहम मैच की तैयारी के लिए बी सी सी आई ने कोचिंग स्टॉप में बाए हाथ के थ्रोडाउन कोच की नियुक्ति की है पाकिस्तान की टीम में बाए हाथ के मुहमद आमीर के अलावा भी अच्छे तेज गिंदवाज हैं इस बार तो पाक की टीम में बाए हाथ के इवा तेज गिंदवाज साहिन अफरिदी को मौका दिया गया है वहीं पंगलादेश की टीम में भी मुस्ताफिजूर रहमान जैसे बाए हाथ के गिंदवाज हैं जो टीम इंडिया के बल्लेबाजों को लगातार परिसान करते रहें पिछले कोच समय में भारती खिलाडियों को बाए हाथ के गिंदवाजों को खेलने में काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा था और यही वज़ा है कि अब BCCI ने लेफ्ट आर्म थ्रोडाउन भी से सग्य के रूप में स्रिलंका के नुवान सेनी वी रतने को न्यूक्त किया है जिससे इसका असर टीम इंडिया पे काफी लाबदायक होगा नेक्स्ट नाइप स्पोर्ट से वरुन की रिपोर्ट स्टार्ट यूर कारियर विफ अद्स